हम मम्मी पापा को शादी की बधाई देंगे।
चिल्लाना बंद करो, मेरा दिमाग खराब हो रहा है।
लड़कियों झगड़ा मत करो।
आज पापा को पता ही चल जाएगा कि उनकी बेटियां कितनी शानदार हैं।
हमारे पेरेंट्स को ढेर सारी मुबारक ही मुबारक।
ये सब कुछ इतना बुरा कैसे हो सकता है?
पापा क्या हुआ है?
ये देखो, ये तुम्हारी माँ का खत है।
तो ये सब क्या है, मैं समझ नहीं पा रही हूँ।
इधर दो, पहले पढ़ना सीखो। डियर फैमिली, मैं
तुम सबसे बहुत प्यार करती हूँ। तुम मेरी लाइफ की बेस्ट चीज हो, लेकिन लगता है मैं अभी माँ बनना हैंडल नहीं कर सकती। मैंने जाने का फैसला कर लिया है। Love you.
ओह नहीं, माँ चली गई।
हे भगवान, ना जाने आगे क्या क्या होने वाला है। अब कौन होगा?
वो हो सकता है माँ का मन बदल गया हो और वो वापस आ गई हो।
जल्दी खोलो। हाँ, ये क्या? तुम माँ नहीं हो।
अरे मैं डिलीवरी वाला हूँ, आपके लिए केक की सजावट लाया हूँ।
शुक्रिया।
आपका दिन शुभ रहे।
अब इसका आखिर मैं करूँगा क्या?
क्या तुम्हारा दिमाग खराब है? तुमने माँ की मूर्ति क्यों तोड़ी?
वो चली गई और इसलिए नो पार्टी, और मैं स्ट्रेस में हूँ।
हे भगवान।
वो ये वो हमें आज पार्टी करनी है और सारे दोस्तों को बुलाना है।
ये बकवास बंद करो अभी।
ये हाँ जरूर, ये मेरा कमरा है और मैं जो मर्जी चाहे वो करूँ।
अच्छा।
ये
तुम्हारा ये म्यूजिक अब पक्का किसी को भी परेशान नहीं करेगा।
ओह, तुम एक सिर दर्द हो, पागल हो क्या?
फैमिली में प्रॉब्लम है और तुम मजे कर रही हो।
हाय मेरे छोटे बच्चों, मैं तुम्हारे लिए गिफ्ट्स लेकर आई हूँ। तुम लोग उदास क्यों हो?
आंटी एलिस, माँ हमें छोड़ के चली गई।
क्या? मेरी बहन किटी ऐसा नहीं कर सकती।
ये प्रूफ है कि वो चली गई है।
डांग, कभी नहीं सोचा था कि ऐसा होगा। मेरी बच्चियों, मैं हमेशा यहाँ रहूंगी, मदद के लिए तैयार।
आंटी एलिस, मदद के लिए कुछ पैसे मिलेंगे? मुझे वो पार्टी के लिए चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल, ये लो।
तुम्हें शर्म नहीं आती ईवा? हम इतने मुश्किल समय से गुजर रहे हैं।
ओह, पता है मेरे साथ और भी बुरा हुआ है। मेरे क्रश ने मुझे छोड़ दिया। हमारा झगड़ा हो गया। वो जाना चाहता था मियामी और मैं मालदीव जाना चाहती थी।
वाह, हम उनकी प्रॉब्लम किसी और दिन सुनेंगे।
आंटी एलिस, क्या आप हमें संभालेंगी या हमें आपको संभालना चाहिए? हाँ?
मुझे उससे बहुत प्यार था, बहुत प्यार था। मैं नहीं, ये ब्रेकअप मुझे तोड़ रहा है।
चलो, अभी हमारे पास इसके लिए टाइम नहीं है।
ओह, समझ नहीं आ रहा वो कहाँ चले गए। ओके, मैं जाती हूँ, शायद मेरा क्रश अपना मन बदल ले और वापस आ जाए।
जाओ बेटा, तुम लोग स्कूल जाओ।
पापा, अच्छा रहेगा अगर आज हम क्लास ना जाएं।
हम देख सकते हैं आप कितने परेशान हैं। हम यहीं रहेंगे, आपके मोजे भी फटे हुए हैं, हम यहीं हैं।
नहीं नहीं नहीं, देखो तुम किसी भी हालत में स्कूल जाओ, तुम्हारी माँ की भी यही इच्छा थी। देखो बेटा, तुम किसी भी हालत में पढ़ाई करो।
हे भगवान, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है, माँ हमें कैसे छोड़ सकती हैं?
शायद ये मकड़ी मदद कर पाए।
जल्दी से फेंको, क्या तुम पागल हो गई हो?
जानवर को चोट क्यों पहुंचाई? उसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था? मतलब ही कहेंगी।
बस बहुत हुआ, स्कूल चलो अब।
पार्टी पूपर।
सुनो, माँ हमें छोड़कर चली गई है, इस बारे में स्कूल में किसी को मत बताना, ठीक?
अरे क्यों नहीं, ये काफी अच्छा रहेगा। सब लोग हमारे लिए परेशान होंगे और मैं तुम्हें नई किताबें दिलाऊंगी।
बिल्कुल नहीं, अगर प्रिंसिपल को पता चल जाएगा तो वो सोशल सर्विसेज को बुला सकती हैं।
हाँ यार, और घर का इंस्पेक्शन भी तो होगा ना, और इससे बदतर वो हमें अनाथालय भेज देंगे।
ओह, तुम लोग आ गए?
किसी को मत बताना।
तो लड़कियों, आज हम तुम्हारे ग्रेड बढ़ाएंगे। सिंडी, तुम वहां जाकर क्यों बैठ गई? यहाँ आओ, मैं तुम्हारी नॉलेज चेक करना चाहती हूँ। हाँ, तो चलो अब मुझे पाइथागोरस थ्योरम बताओ।
हाँ, वो थ्योरम
क्या बात हो गई, तुम रो क्यों रही हो?
मिसेस क्रिस्टी, मैंने पढ़ाई नहीं की।
लेकिन क्यों? तुमने तो पढ़ने का प्रॉमिस किया था ना।
माँ हमें छोड़कर चली गई और पापा के पास समय ही नहीं था।
हाँ, सच में? अरे नहीं नहीं, रोते नहीं, ये तो बहुत गलत हुआ, बहुत बुरा हुआ तुम्हारे साथ। बेचारी बच्ची, चुप चुप।
हमारे पापा बिल्कुल अकेले हैं, उनसे नहीं होगा।
लेकिन वो तुम्हें ऐसे कैसे छोड़ सकती हैं? हे भगवान, ये सब क्या हो रहा है? चलो अच्छा, अब मैं तुम्हें और लेसन देकर परेशान नहीं करूंगी। हाँ चलो, ये सब खत्म करते हैं। हाँ चलो, तुम अपना ख्याल रखो, हिम्मत रखो। हाँ रोना मत। हे भगवान, ये सब क्या हो रहा है?
सिंडी, तुमने हमारा समझौता तोड़ दिया और हमारी फैमिली को मुश्किल में डाल दिया।
तो और मैं क्या करती यार, मैंने बस बायोलॉजी का असाइनमेंट बनाया था।
तुम्हें सारे सब्जेक्ट्स पढ़ने पड़ेंगे।
दफा हो जाओ यहाँ से।
हे मेरी जान, क्या चल रहा है? अबे तेरी, क्या तू रो रही है? मुझे देखकर खुशी नहीं हुई क्या?
हमारी माँ ने हमें छोड़ दिया।
अबे इसकी माँ का कैसे? ये कोई मजाक है क्या?
लोग इस तरह का मजाक नहीं करते। वो पापा को उनकी वेडिंग एनिवर्सरी पर छोड़कर चली गई।
अच्छा कैसी, मेरी बात तुम ध्यान से सुनो। अगर कैसी भी प्रॉब्लम हो तुम मुझे जरूर कांटेक्ट करना, तुम ठीक है? मैं तुम्हारे साथ हूँ। अब ये यहाँ पर क्या कर रहा है?
अरे क्रिस है।
तो उसमें मैं क्या करूँ?
निक, मैं कैसी लग रही हूँ?
मैं कुछ समझा नहीं कैसी, तुम ये क्यों कर रही हो?
हे क्रिस, तुम कैसे हो?
हाय, मैं ठीक हूँ वैसे तो।
शायद हम आज वॉक पर चलें?
मेरे कुछ प्लान्स हैं, लेकिन अगर तू मुझे होठों वाली चुम्मी दे देगी तो मैं प्लान कैंसिल कर सकता हूँ।
डील?
वाह बेटे की, चलो फिर घूमने चले।
अरे साला चल क्या रहा है? मैं उसे कंफर्ट कर रहा था और गई तो ऐसे जैसे मैं यहाँ पर था ही नहीं। <laughs> ये साला वैसे ही मेरी गलती कि मैं आया।
बेटी ईवा, ये तुमने गैस पर क्या रखा हुआ है? ये क्या कर दिया? सब कुछ जला दिया। साला जल गया। अबे गधी ईवा, ये क्या कर दिया तूने? बेवकूफ। <laughs> अगर किटी यहाँ होती तो ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता कभी भी।
क्रिस बहुत अच्छा है।
तुम अंधी हो क्या? मैं यहाँ हूँ, तुम यहाँ से चली जाओ।
सॉरी, मैंने तुम्हें देखा नहीं। मैं क्रिस को बताऊंगी कि वो कमाल है।
तुम एक नंबर की बेवकूफ हो।
बेशरम, अब क्रिस्टी सबको बता देगी।
ओके, मैं तुम्हारे बारे में ट्विटर में पोस्ट करूंगी, सबको बताऊंगी तुम कितने मतलबी हो।
लगता है पापा के लिए केवल मैं ही परेशान हूँ। मुझे दादी को मैसेज करना है, वो शायद अभी तक नहीं जानती हैं।
अबे गधी लड़कियां, किचन में ये क्या भसड़ मचा रखी है?
अरे लगता है पापा परेशान हैं, हम परेशानी में हैं।
रिलैक्स, मुझे पता है क्या करना है।
साला किचन का कबाड़ बना के रख दिया बेवकूफ कहीं के। इन्हें तो। तुम लोग यहाँ पर? बाप रे, बेचारी बच्चियों को अपनी माँ की याद आ रही है।
ओह, ये करीब था।
वाह ईवा, तुम जीनियस हो।
<laughs> शर्त लगा लो।
नहीं, ये बुरा है, हमने पापा को और ज्यादा परेशान किया।
हाँ, तुम सही कह रही हो।
हालात एकदम बदतर होते जा रहे हैं। मेरी बच्चियां इतनी परेशान हैं और मैं उनके लिए कुछ कर भी नहीं पा रहा हूँ।
ओह पापा, आप ठीक तो हैं ना?
क्या हुआ मेरी बेटी? मैं तो तुम्हें माँ का प्यार भी नहीं दे पाया।
हो सकता है पापा वो वापस आ जाए।
क्या ऐसा सच में हो सकता है?
सोचो जरा, उन्होंने अपनी एनिवर्सरी के लिए प्रैंक किया था, तो इसका मतलब वो गिफ्ट्स के साथ जरूर आएंगी। <laughs>
पता नहीं यार, तुम्हारी माँ हमें छोड़कर चली गई और मैं उसे रोक भी नहीं पाया।
हम संभाल लेंगे ना, यहाँ बहुत सारे हेल्पर्स हैं जिन्होंने लगभग किचन जला दी थी। <laughs>
इस चूहे को मारो, इसकी माँ का।
पापा, ये क्या कर रहे हैं आप? तुम ठीक तो हो ना? ये मेरी पालतू है जेरी।
तुमने इतनी बेहुदा चीज पाली है। सिंडी,
ये मेरे लिए माँ लाई थी क्योंकि मैंने कॉलेज का कॉन्टेस्ट जीता था।
कोई बात नहीं बेटा, मैं इसे नहीं मारूंगा।
अच्छा अच्छा अच्छा, वैसे पापा पैसे कहाँ छिपाते हैं? शायद यहाँ। हाँ हाँ हाँ, नहीं ये नहीं। हाँ, इससे पहले सबको पैसा मिल जाए मुझे निकालना होगा।
हे क्रिस, तुम्हें याद कर रही हूँ। मैं तुमसे प्यार करती हूँ मेरी क्यूटी। <laughs>
वाह, सच में यू.
फिर आज रात क्लब? स्वीट। <laughs> ईवा, तुम यहाँ क्या कर रही हो?
तुम ऐसे चिल्ला क्यों रही हो? मुझे समझ नहीं आया।
तो तुम पैसे चुरा रही हो?
और तुम भी शामिल होना चाहती हो इसमें? मैं शेयर नहीं करूंगी, बिल्कुल नहीं।
पैसे नीचे रखो। तुम ऐसा कैसे कर सकती हो? पापा अब बिल्कुल अकेले हैं और अब हमें उनकी मदद करनी होगी।
वैसे देखो, मैं पैसे खर्च करने में मदद कर रही हूँ। <laughs>
हद है, दो मुझे, दो।
मुझे दो, मुझे दो।
ओह, जूस फैल गया। अब हम क्या करें?
इसे पोंछना होगा।
ऐसे से हमने पापा के पेपर्स खराब कर दिए।
शांत रहो बारबी, मुझे पता है कि हम क्या करेंगे। ओम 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 ओम। चलो इसे यहाँ रखें।
क्या ये ग्राफ असली है?
हाँ बिल्कुल, मैंने इन्हें पहले लिंक से ही डाउनलोड किया है, सही होना चाहिए।
चलो यहाँ से निकलें, शायद तुम फिर कोई बेवकूफी कर दो।
होए।
पिकाबू, घर में तुम्हारी फेवरेट आंटी आई है।
आंटी वापस आ गई।
हाँ, तुम्हारे पापा ने मुझे तुम लोगों के साथ रहने के लिए बोला।
ओह सचमुच? क्या हम इतने छोटे से हैं क्या?
बिल्कुल, तुम छोटी हो और थोड़ी पकाऊ भी।
ओह एलिस, अच्छा किया कि तुम यहाँ चली आई। बच्चे तुम्हें देखकर खुश होंगे, तुम उनका बहुत अच्छा ख्याल रखोगी।
पापा, उस फोल्डर में क्या है?
ये मेरे प्रोजेक्ट के जरूरी पेपर्स हैं, इनसे मुझे आज प्रेजेंटेशन देनी है, तो इन्हें मैं साथ लेके जा रहा हूँ। बाय।
कम ऑन, सब ठीक हो जाएगा।
अब सुनो, क्या हम नेल पेंट लगाएं? मैं अभी होम सर्विस को कॉल करती हूँ। हेलो हेलो, क्या टॉप की सैलून नेल टेक है?
अरे वाह, आंट एलिस तो बहुत कमाल है।
काश कितना अच्छा होता अगर आंटी एलिस हमारी माँ होती।
हाँ, तो तब हमारी लाइफ इस तरह दिखती।
हे मेरे छोटे बच्चों, मैं तुम्हें पूरे एक साल के लिए स्कूल छोड़ने की परमिशन देती हूँ।
माँ, सच में स्कूल काम की चीज बिल्कुल भी नहीं है। इसकी बजाय हमें स्पा सैलून के लिए देरी हो रही है।
स्वीटी, आज हमारे पास एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। ये है एक अमीर पति कैसे ढूंढें और काम करने से कैसे बचें।
लेकिन मैं और टीना अभी शादी के लिए छोटे हैं।
तो फिर अपने लिए कुछ अच्छे अच्छे दोस्त ढूंढो।
अब जाओ कैसी, तुम्हें पिछला लेसन अच्छी तरह मिल गया होगा।
माँ, हम आपसे बहुत प्यार करते हैं, आप सबसे अच्छी हैं।
बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, शुक्रिया मेरी सुंदरियों।
अरे नहीं, मैं ये ग्लैमर हैंडल नहीं कर सकती।
वाह, मुझे ये पसंद आया।
लड़कियों, मेरे क्रश ने मुझे फिर छोड़ दिया।
अरे नहीं,
हमने आज समझौता किया था लेकिन उसने मुझे छोड़ दिया। अरे नहीं, मुझे तुरंत थेरेपिस्ट से मिलना होगा।
हद है, हमारा क्या होगा?
भूल जाओ, हम खुद पता लगा लेंगे।
हम कुछ स्टेक बनाने वाले हैं।
नहीं, हम वेजी सूप बना रहे हैं, ये हेल्दी है।
बस करो, तुम अकेली मीट पसंद नहीं करती, हमें तुम्हारा टेस्ट नहीं चाहिए।
मूर्ख, मैंने सब समझ लिया है और मैंने पहले ही ऑर्डर दे दिया है।
वाह वाह, फाइनली।
ईवा, तुम बहुत बदतमीज हो। ये हम सब का खाना है। अगर तुम्हें अकेले ही सब खाना है तो बिल ये है, भर दो $120।
जो भी हो, रुपयों की परवाह किसे है। <laughs>
हम लोगों को बिल छिपाना होगा। पापा को ऐसा लगेगा कि हमने खुद पकाया है।
हाँ चलो, कम से कम पापा के चेहरे पर स्माइल लेके आते हैं।
ये कैसे हो सकता है? सब कुछ बर्बाद हो गया।
पापा, क्या हुआ?
हमारी बिजनेस डील कैंसल हो गई। हमारे पेपर्स की जगह किसी ने कुछ और रख दिया और सब कुछ खराब हो गया।
ऊप्स, उन्हें वहां किसने रख दिया?
पता नहीं ये सब किसने किया, लेकिन जो कुछ भी हुआ हमारे बिजनेस पर बड़ा इफेक्ट पड़ा।
पापा, हम जितना हो सकेगा आपकी मदद करेंगे। शायद हमें कुछ घंटों के लिए पार्ट टाइम काम मिल जाएगा।
पापा, हमें और ईवा को पक्का नौकरी मिल जाएगी। ईवा, तुम मना नहीं कर सकती। <laughs> पापा।
अरे मेरी प्यारी बच्चियों, तुम्हें मेरी कितनी फिक्र है मेरी बच्चियों।
1 2 3 4।
हे, कैसा चल रहा है? यहाँ के इंचार्ज आप हो?
और तुम हो कौन?
मैंने आपका नौकरी का ऐड देखा। मैं कुछ नहीं करना चाहती, बस पैसा पैसा कमाना चाहती हूँ।
तुम मजाक कर रही हो है ना?
<laughs> ऐसे ही। <laughs> चिंता मत करो, हम काम पूरा कर लेंगे। ये बताओ कैसे होता है?
अच्छा ठीक है, आओ मेरे साथ।
ओह
आओ मैं तुम्हें बताती हूँ। ये है कैश रजिस्टर। ओके, पैसा यहाँ रखना है।
<laughs> हाँ। ओह, कितना बोरिंग है। तो बताओ बेवकूफ कस्टमर्स कहाँ पे हैं?
क्या हाल है? मुझे अपने बेस्ट फ्रेंड की शादी के लिए एक कमाल की ड्रेस चाहिए। ओके,
इसका मुझसे क्या लेना देना?
तुम यहाँ काम करते, तुम बताओ कुछ।
ओह हाँ, तो मैं सजेस्ट कर सकती हूँ। हाँ ठीक है, तो तुम यहाँ आओ। ये लो। <laughs>
ये क्या बना दिया तुमने मुझे? यहाँ कोई मजाक चल रहा है? हाँ,
क्या ये तुम्हें पसंद नहीं आया? मैंने तुम्हारी बोरिंग से लाइफ में बहुत ज्यादा मजा डाला है।
मैं कंप्लेन करूंगा, अपने मैनेजर को बुला के ला।
अरे इतना हंगामा क्यों है यहाँ पे? लगता है मैं समझ गई, तुम्हारी नौकरी तो गई। चलो निकलो यहाँ से।
आज के काम के पैसे?
तुमने सब कुछ गड़बड़ कर दिया और पैसे मांग रही हो, कोई पैसे नहीं मिलेंगे। मैं माफी मांगती हूँ आपसे। चलो मैं आपको दूसरे फिटिंग रूम में ले चलती हूँ, कुछ और ढूंढते हैं आपके लिए।
हाँ ठीक है।
ओह सच में? मूर्ख दुकान। मुझे नफरत है। नफरत है, मुझे इससे नफरत है। नफरत है। मुझे इससे नफरत है। ओह मूर्ख दुकान। हाँ, यहाँ कैश रजिस्टर है। ओह परफेक्ट।
अब एक्स्ट्रा कैश कमाने का टाइम है। मैं कचरा छानूंगी।
अरे ये क्या? क्या हमारे घर के पास नए बेघर लोग आ गए हैं?
मैं सच में कचरा छाट रही हूँ। मैं प्लास्टिक, कागज, मेटल और ग्लास अलग करती हूँ। फिर मैं इसे रिसाइकल के लिए ले जाऊंगी और पैसे कमाऊंगी।
इतना एक्साइटेड क्यों हो रही हो? रुको, क्या कर रही हो? ये गंदा है।
हट, छोड़ो मुझे, ये प्रकृति के लिए अच्छा है।
तुम्हें घर पर ही क्लीनिंग प्रोडक्ट से साफ करना होगा। अब चलो।
नहीं, मैं बस पापा की मदद करना चाहती हूँ।
तुम बस एक परेशानी हो, मैं तुम्हें नहीं ले जा रही हूँ, अपने आप जाओ।
अरे हाँ हाँ सर, आप फिक्र मत कीजिए, आपका प्रोजेक्ट मैं टाइम पर डिलीवर कर दूंगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी सर मेरी तरफ। ठीक है, शुक्रिया आपका। हाँ, केसी?
ओ पापा, मैं बस अपने बॉयफ्रेंड के साथ घूम रही हूँ।
क्या चल रहा है ये सब यहाँ पर? क्या तुम्हारा बॉयफ्रेंड?
बस एक दोस्त, <laughs> क्रिस।
<laughs> हेलो।
यहाँ मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ और ये तुम क्या कर रही हो? यहाँ तुम गुलछर्रे उड़ा रही हो इसके साथ।
पापा, मुझे पहले ही बुरा लग रहा है। क्रिस के बारे में और कुछ कहा तो मैं घर से भाग जाऊंगी।
तुम्हारा ऐसे लफंगों के साथ घूमना मुझे नहीं पसंद है।
पापा आप जाओ, हमारा जल्द ही लेसन शुरू होने वाला है और आप हमें रोके हुए हो।
गधी कहीं की, दफा हो जाओ यहाँ से। हेलो, हाँ हाँ, फिक्र मत कीजिए सर, बच्चों को पढ़ाना मेरे बाएं हाथ का खेल है सर।
मुझे उसे बताना ही होगा, मैं अब और नहीं छिपा सकता यार।
हाँ, हे नेट, क्या हाल है? हाँ?
तुम्हारा हाथ सच में बहुत भारी है।
भारी? ये कहाँ भारी है? ओह ओए,
तुम पागल तो नहीं हो गई हो?
माफ कर दो। वाह, ये किसी फिल्म जैसा है। ओह,
कैसी?
ओप्स, हमने नोटिस ही नहीं किया।
ओहो, ये सब क्या चल रहा है यहाँ? जाओ अपनी सीट पर जाओ, क्लास शुरू हो चुकी है। तो बच्चों, अब से मैं आपको गणित नहीं पढ़ाऊंगी क्योंकि अब हमें नया टीचर मिल गया है।
<clears throat> Hello बच्चों, मैं हूं मिस्टर जैक। आज से मैं आपको पढ़ाऊंगा, मैं हूं आपका टीचर।
पापा?
पापा
तो अब मैं आप लोगों को और ज्यादा डिस्टर्ब नहीं करूंगी।
स्वागत है मेरी क्लास में। हो, मैं अपने सबसे होनहार स्टूडेंट क्रिस को यहाँ पर बुलाना चाहता हूँ। वो सबसे बढ़िया स्टूडेंट है। <laughs>
अरे मैंने कुछ भी नहीं सीखा, एजुकेशन बेवकूफ के लिए।
तो बेटा एक काम करो, मेरी क्लास से अभी के अभी दफा हो जाओ।
अबे तेरी हिम्मत कैसे हुई?
<laughs> ओ, ये क्या चल रहा है दिन दहाड़े? केसी,
<laughs> शाबाश बहन, मैं हमेशा क्लास डिस्टर्ब करती थी, अब तुम्हारी बारी है। <laughs>
मेरी बेटी से दूर हट जा साले।
आप चले जाओ। क्या आप मुझे परेशान करने के लिए टीचर बने हो?
क्या? नहीं, मैं तो बस तुम्हारे लिए कुछ अच्छा करना चाहता हूँ।
तो मैं स्कूल छोड़ रही हूँ।
हाँ, मैं भी जा रही हूँ। मैं बहुत टाइम से यही चाहती थी और केसी ने मुझे हरा दिया। <laughs> बाय।
मुझे लगता है मेरे यहाँ रहने से मेरी बेटियां परेशान हो रही है। मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए।
हाँ सही होगा कि तू चला जाए यहाँ से।
तेरे को बाद में देखूंगा।
तुम यहाँ क्या करने आई हो?
मुझे देखना है चीते कैसे बच्चे पैदा करते हैं। प्रोग्राम शुरू हो चुका है।
चली जाओ यहाँ से, मैं होमवर्क करने की कोशिश कर रही हूँ।
ये शुरू हो गया।
रिमोट मुझे दो।
लड़कियों, मुझे तुमसे कुछ कहना है।
तो वो सब बाद में।
हमारे पापा क्लास में पढ़ा रहे थे और केसी ने क्लास बिगाड़ दी।
हमारे स्कूल में पापा क्या कर रहे हैं?
वो जानबूझ कर आए थे, पूरे स्कूल के सामने मुझे शर्मिंदा करना चाहते थे।
दिमाग खराब करके रख दिया है। चलो उन्हें चलकर बॉयकॉट करते हैं, बहुत हुआ।
<laughs> हमने उनकी मदद की और उन्होंने ये किया।
हाँ।
हाँ,
वाह, ऐसा पहली बार हुआ है कि हम सभी सहमत हैं। <laughs>
<clears throat> और बच्चियों, क्या चल रहा है यहाँ पर? तुम सभी मुझे इग्नोर क्यों कर रही हो?
ओए, तुमने सुना क्या? मुझे कुछ अजीब सी आवाजें सुनाई दी हैं।
नहीं, आपको भ्रम हुआ होगा।
ये क्या बकवास चल रही है यहाँ? अच्छा, ये सब तुम्हारे फोन की वजह से हो रहा है। अभी जब्त करता हूँ सारे। लाओ अपना फोन, इसमें डाल दो सभी।
आप बुरे हो।
सिर्फ तुम्हारे फोन से काम नहीं चलेगा, अपने सारे गैजेट्स इसमें डालने पड़ेंगे तुम्हें। अब बताओ क्या चल रहा है?
मैं शॉक्ड हूँ पापा, शायद इसीलिए माँ ने आपको छोड़ दिया।
शायद सही है, मेरी वजह से ही किटी चली गई है।
आंटी एलिस, हम जाम में हैं। पापा ने हमारे गैजेट जब्त कर लिए। लकीली मैंने लैपटॉप बचा लिया।
हम मदद के लिए आपके पास आ रहे हैं।
मेरी बच्चियों, काश मैं तुम्हें अपने साथ ले जा पाती। तुम्हारे पापा बहुत बिगड़ गए हैं।
हमें पैसे कहाँ से मिल सकते हैं? मुझे नए कपड़े चाहिए।
और मुझे कॉकरोच के लिए टेरारियम चाहिए।
ठीक है, फिर रुको, मैं अपने सिम्प से पर्स के लिए पैसे मांगूंगी, लेकिन असल में मैं इसे तुम्हें दे दूंगी।
हम ज्यादा इंतजार नहीं कर सकते हैं।
शायद तुम्हारे पास गुल्लक या सीक्रेट मनी हो।
अच्छा आइडिया है, चलो सारे गुल्लक उठा लेते हैं। मुझे पता है वो है।
लो, ये लो।
मुझे बुक की क्या जरूरत? ओ, अब आया समझ।
मुझे देने में दिक्कत हो रही है, लेकिन
कहाँ गया?
ये गुल्लक पकड़ो।
इसे तोड़ना होगा।
भयानक, तुम बेवकूफ हो, गरीब गुल्लक। और वैसे भी तुम ऐसा क्यों कर रही हो? ये बिल्कुल खाली है।
ये खाली कैसे है? हम तो पैसे लाने के लिए तैयार थे ना।
अरे नहीं, हम गुल्लक लाने पर राजी हुए और मैं ले आई। मैंने पैसों के बारे में कुछ नहीं सुना।
वाह! देखो, बस हुआ, तुम दिमाग खराब कर रही हो। अब मैं पापा की खुद मदद करूंगी।
वाह, बच गए।
ये बहुत भारी है, अब सहन नहीं होता।
अरे मैं आ गया, तुमने मुझे बुलाया ना, क्या तुम्हें कुछ काम था?
हाँ, ये सारा सामान कबाड़ी तक पहुंचाने में मदद कर दे।
वो ये तो कमाल है।
मैं अपने पुराने खिलौने जैसे गुड़िया और बाकी बेचना चाहती हूँ जिनकी जरूरत नहीं है। देखो जैसे ये, इसकी जरूरत नहीं अब।
क्या तुम्हें इन्हें फेंकने में प्रॉब्लम नहीं है?
हाँ बिल्कुल, लेकिन मेरी फैमिली को इस टाइम पैसे की जरूरत है तो मैं इसलिए ये सब बेच रही हूँ।
अच्छा ठीक है।
हाँ, उम्मीद है मैं तुम्हें डिस्ट्रैक्ट नहीं कर रही हूँ। शायद तुम्हें मेरी बहन कैसी के साथ टाइम चाहिए और मैंने तुम्हें यहाँ बिजी किया हुआ है।
केसी तो मुझे जानती भी नहीं है। ऐसा फील होता है जैसे मैं उसके सामने हूँ ही नहीं।
क्या तुम्हें प्यार के लिए लड़ना होगा? मुझे पता है तुम मुझसे कितना प्यार करते हो।
क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि मैं ऐसा कुछ कर पाऊंगा?
हाँ बिल्कुल, बस जाकर उसे बोलो।
कमाल है टीना, तुमने कमाल की बात की। मैं अभी जाके उससे ऐसा बोलता हूँ।
हे नेट, रुको, मेरे बक्स होगा क्या? मुझे सब अकेले ही करना होगा।
मेरे बच्चे मुझसे नफरत करते हैं और मेरी पत्नी मुझे छोड़कर चली गई। अब क्या होगा?
मिस्टर सैच, आप यहाँ पर हैं?
हाँ मिसेस क्रिस्टी।
हाँ, देख रही हूँ आप काफी अपसेट लग रहे हैं।
मेरे बच्चे ये पसंद नहीं करते कि मैं उनकी क्लास में उन्हें पढ़ाऊं।
हाँ, तो मेरा सुझाव रहेगा कि आप किसी थेरेपिस्ट से जाकर मिलें।
आपको भी लगता है कि मैं पागल हूँ, जैसे मेरी पत्नी पागल समझ के छोड़ गई।
<laughs> मिस्टर जैच, आप इतना निराश मत होइए। आप जैसे सुंदर आदमी को इतना दुखी नहीं होना चाहिए, ये सही नहीं है।
ये सब क्या बोल रही है आप मिसेस क्रिस्टी?
क्यों ना किसी थेरेपिस्ट की बजाय आप मेरे साथ डेट पर चले। रॉक।
अरे ये औरत तो चिपकली की तरह भिन भिन आ रही है, ये भी मेरे ही पल्ले पड़नी थी।
तुम ये जानते भी नहीं हो मिस्टर जैच कि तुम क्या ठुकरा रहे हो।
मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो। अरे चुड़ैल आ गई इसमें। अरे कोई बाबा बुलाओ इसकी तो।
रुको तो सही, सुनो तो सही, अब तुम पक्का मान जाओगे, देखना।
जैक, माफ करना, मुझे देर हो गई। ये क्या है जैक?
ये ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा कि दिख रहा है।
मेरी बहन तुम्हें छोड़ गई और तुमने ये बेसुका ढूंढ ली।
तुमने मुझे बिजूका बोला?
अरे मैं कुछ नहीं कर रहा यार, ये मुझ पे टूट पड़ रही है पागल कहीं की, देख सकती हो तुम।
तुमने कहानी अच्छी बनाई है।
ठीक है फिर मैं ही चले जाता हूँ यहाँ से, गधे कहीं के।
आखिर क्रिस कहाँ है? उम्मीद है वो हमारी डेट नहीं भूला होगा। उसे कॉल भी नहीं कर सकती। हे, ओ पागल बंदर, देख के नहीं चल सकते, मेरे ऊपर पैर रख दिया।
केसी, क्या तुम मुझे पहचानती नहीं हो?
बंदर मेरा नाम कैसे जानता है?
केसी, क्या तुम मुझे पहचानती नहीं हो?
दफा हो जाए यहाँ से।
क्या तुम मुझे भूल गई?
जाओ यहाँ से। बचाओ, बंदर मेरा पीछा कर रहा है, बचाओ।
क्या मैं सच में इतना डरावना हूँ? क्या अब ठीक है? अब बोलो।
क्या ये तुम हो बेवकूफ?
अच्छा केसी सुनो, मेरी बात सुनो, मैं तुम्हें यहाँ पर सच बताने के लिए आया हूँ। क्रिस तुम्हें नहीं चाहता है।
तुम झूठ बोल रहे हो।
देखो, तुम्हारी जैसी कई सारी लड़कियां हैं उसके पास।
थोड़ा रुको बे, मुझे ये बताओ चल क्या रहा है कैसी?
हाँ, लूजर कहीं के, तुमने मुझे धोखा दिया।
अबे किसने क्या दिया है तेरे से यार? तूने? तेरी जात का पैदा मारू।
तू उसके लायक नहीं है साले।
अबे चुप रहे झूठे कहीं के।
क्रिस, अब हम अलग हो रहे हैं, समझे? Good bye.
चुप रहे अबे झूठे की औलाद।
अबे जा साले।
चुप रहे।
आ आ आ आ आ आ ओ ओ पापा, इस उदासी का क्या मतलब है?
मेरे हालात कुछ ठीक नहीं चल रहे हैं।
वैसे ये बताओ, अच्छे ही कब थे? हाँ
मुंह बंद रखो अपना।
लगता है मैं तुम्हें और अपने साथ नहीं रख पाऊंगा बेटा। मुझे तुम्हें अभी के अभी अनाथालय छोड़ना होगा।
ए पापा, क्या आप सीरियस हो? हम कहाँ जा रहे हैं?
फॉस्टर होम। और कहाँ?
नहीं, मैं कहीं नहीं जाऊंगी, मेरे सभी दोस्त यहीं पे हैं। पापा
चुप हो जाओ, और कोई रास्ता नहीं बचा है।
बड़ी मुश्किल से हुआ।
बेटा, इतने पैसे कहाँ से लाई तुम?
$300,000।
ओह वाह, तुमने कोई बैंक वैंक लूटा है क्या?
हाँ।
वाह, बहुत बढ़िया। वैसे तुम बहुत जल्दी ही जेल जाने वाली हो, बढ़िया है।
टीना,
मजाक कर रही हूँ। मैंने अपना सामान बेच दिया, कुछ लिमिटेड एडिशन डॉल्स, और एक अमीर आदमी ने मेरा सारा का सारा सामान खरीद लिया।
हमारी सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी प्यारी टीना।
ठीक है, मैं ये सभी में बांट दूंगी और सभी को मैं उसका हिस्सा दूंगी, लेकिन गारंटी कोई नहीं है।
इसे छोड़ो, ये तुम्हारा नहीं है।
छोड़ो इसे,
मुझे मिला है उसे दो से।
लो, अब ये किसी के भी नहीं रहेंगे।
गधी कहीं की। अरे उससे हमारा खर्चा निकल जाता।
ओए ओ, वो मैं पागल हो गई थी और मुझे पता नहीं चला।
मेरे साथ हमेशा ऐसा क्यों होता है? पापा, क्या आपको कुछ पैसे मिले?
तुम्हारी बहन $300 मिलियन लेकर आई थी।
कम से कम एक अच्छी चीज तो हुई आज।
और तुम्हारी इस गधी बहन ने सारे पैसे जला डाले।
अब हम क्या करें?
हमारा काम हो गया, पापा घर बेच रहे हैं और अब हम बेघर हो जाएंगे।
ये नहीं होना चाहिए।
देखो माँ, इस परिवार को अच्छे से देखो।
क्या मेरी बड़ी बेटी तुम लोगों की वजह से भाग गई हो?
मिसेस ग्वेन, वो अपनी मर्जी से गई है।
लगता है दादी बस हमारा मजाक उड़ाने आई है यहाँ।
जैक, तुम एक घटिया पिता हो। तुम कैसा एग्जाम्पल सेट कर रहे हो अपनी बेटियों के सामने?
बदमाश, तुम्हें तो घर से निकाल देना चाहिए।
हाँ, मैं सहमत हूँ। ये हमें संभाल नहीं सकते हैं।
हमें उनके पेरेंट्स के अधिकार छीन लेने चाहिए। घर से बाहर जाओ, घर से
बाहर निकल जाओ, बाहर निकल जाओ, घर से बाहर निकल जाओ, बाहर निकल जाओ, घर से बाहर निकल जाओ, बाहर निकल जाओ, घर से बाहर निकल जाओ, बाहर निकल जाओ, घर से बाहर निकल जाओ, बाहर निकल जाओ।
बाहर
ये सब क्या था? इतना बुरा सपना।
बधाई हो, बधाई हो, बधाई हो, बधाई हो, बधाई हो।
हम आपसे और माँ से बहुत प्यार करते हैं।
अरे क्या बात कर रही हो मम्मी? तुम्हारी मम्मी गई नहीं क्या?
मम्मी क्या चल रहा है? आप कहाँ से आई?
सच में माँ कहीं नहीं गई थी।
हम लोग सुबह से आपके लिए सरप्राइज तैयार कर रहे हैं।
Darling, happy anniversary.
क्या कीटी, तुम यहाँ पर हो मेरी जान, मुझे तुम्हें देखकर कितनी खुशी हुई।
वाह, तुम्हारे पापा को क्या हो गया?
पता नहीं, कई सालों से उन्हें इस तरह नहीं देखा।
मैंने एक बहुत ही ज्यादा बुरा सपना देखा था, शुक्र है वो सिर्फ सपना था।
रुको, हमारी तरफ से भी एक प्यारा सा गिफ्ट है। देखो केक की मूर्तियाँ।
दूल्हा और दुल्हन बिल्कुल आपकी तरह।
माँ का सिर क्यों गायब है?
अरे इसका सर कहाँ गया? अब
टूट गया होगा। चलो पहले जश्न का ब्रेकफास्ट कर ले।
हाँ, अपने पूरे परिवार के साथ कितनी खुशी होती है। मेरे सपने में तुम उस लफंगे नेट के साथ घूम रही थी, पता है क्या?
पापा, ये आपके बेतुके सपने हैं, नेट और मैं सिर्फ दोस्त हैं।
और हम आ गए, बधाई हो।
हाय, मेरे पेरेंट्स आ गए। मम्मा।
ओह एलिस, और पता है मेरे सपने में तुम्हारे क्रश ने तुम्हें किसी बेतुकी सी बात पर छोड़ दिया था।
तुम क्यों चिढ़ा रहे हो? मजे ले रहे हो? उसने सच में मुझे छोड़ दिया।
लगता है मुझे दामाद नहीं बल्कि एक जोकर मिला है, और अब तुम सपने में भी बताओगे क्या किया मैंने तुम्हारे साथ।
हाँ, लेकिन ये जोकर ही तो है जिसकी वजह से आप लोग यहाँ पर इतने अच्छे तरीके से बैठे हुए हो।
चलो अब खाएं, हम और कितना इंतजार कर सकते हैं? मुझे भूख भी लगी है।
हाँ तो चलो इस टेस्टी जूस से अपने पेरेंट्स को टोस्ट देते हैं।
हे, कैसी, कहाँ चली तुम?
गधी केसी जरूर उस लफंगे क्रिस से मिल रही होगी।
अच्छा सुनो केसी, क्या तुम आज फ्री हो?
मुझे नहीं पता, मैं फैमिली मीटिंग से भागने का प्लान कर रही थी, लेकिन तभी नानी आ गई।
अच्छा समझ गया, तुम उन्हें दुख नहीं पहुंचाना चाहती।
हाँ ठीक है, मैं जाऊंगी। पापा वहाँ अपने सपनों के चुटकुले सुना रहे थे। उन्होंने सपना देखा कि तुम मुझसे बहुत प्यार करते हो।
वैसे मैं केसी सिर्फ तुम्हारे डैड के सपनों में ही सिर्फ प्यार नहीं करता, बल्कि असलियत में भी करता हूँ।
नेट, हम सिर्फ दोस्त हैं।
हाँ तुमने सही कहा, लेकिन मुझे लगता है कि हम इससे ज्यादा हो सकते हैं।
नेट, अभी नहीं, मैं इसके लिए तैयार नहीं हूँ। हमारे पेरेंट्स के एनिवर्सरी पर बॉयफ्रेंड ढूंढना, अभी इतना ही, हम बाद में मिलते हैं।
मगर केसी, मुझे लगा तुम भी मुझसे प्यार करती हो।
हम फिर बाद में बात करेंगे। ओह यस, वो मुझे सच में प्यार करता है।
रुको, फिर मैंने अपनी ट्यूब मांगी और
सही कहा,
बस एक दोस्त।
और बेटा मेरे सपने में तो तुम्हारी माँ जो है ना वो आई थी। भले से ही डायलॉग गलत हो गया लेकिन भावना तो सही थी ना।
I'm saying let's go. You're saying maybe. Let's find a disco. You're stuck at home being so lazy. Hey. Give me some, give me some, give me some, give me some, give me some energy. Wanna come, wanna come, wanna come, wanna come, wanna come dance with me.